परिजय आज अमित और संजय को बाजार जाना है। संजय तैयार हो गया है और अमित का इंतिजार कर रहा है। अमित जल्दी में है और अपने बाल समार रहा है। उसने कंगे को मेज पर रखा और जब उसने दोबारा कंगा उठाया तो वह चकित रह गया। कागस के कुछ टुकडे कंगे से चिपक गए। उसने कंगा हिलाया, लेकिन कुछ ही टुकडे नीचे गिरे। कुछ अभी भी इससे चिपके रहे। उसने संजे से पूछा कि कागस के टुकडे कंगे से क्यों चिपक गए। संजे ने बताया कि ऐसा आवेशों के आकर्षण के कारण होता है। जब तुमने बालों में कंखा किया, तो कंखा रगडने के कारण आवेशित हो गया। जब कंखे को कागस के निकट लाया गया, तो कागस पर विप्रीत आवेश बन गया। और वे दोनों एक दूसरी की ओर आकरिष्ट हो गये। चात्रों वेद्द आवेश हमारे हर ओर पाए जाते हैं। आज हम वेद्द आवेश तथा शेत्रों के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे। उत्तेश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। वेद्द आवेश को परिभाशित करना। चालकों एवं विद्द रोधियों को परिभाशित करना। प्रेरण द्वारा आवेशन के पारे में जानना। वेद्द आवेश के मूल कुणों को समझना। कूलों के नियम को परिभाशित करना। बहुल आवेशों के बीच बलों की करना कर विद्ध क्षेत्र को परिभाशित करना, विद्ध क्षेत्र रेखाएं खीचना, विद्ध फ्लक्स तथा विद्ध दुईत्रुव के बारे में जानना, एक समान वहे क्षेत्र में दुईत्रुव का विशलेशन करना, संतत आवेश विद्रण की गणना करना, गौस के नियम तथा इसके अनुप्रयोगों को परिभाशित करना. वैद्युत आवेश आवेश दो प्रकार के होते हैं, धनात्मक आवेश यानि धनावेश तथा रणात्मक आवेश यानि रणावेश. सामान आवेश एक दूसरे को प्रती कर्शित तथा विप्रीत आवेश एक दूसरे को आकर्शित करते हैं यदि कांच की दो छड़ों को रेशम के कपड़े से रगडने के बाद एक दूसरे के निकट लाया जाए तो वे एक दूसरे को प्रती कर्शित करती हैं यदि प्लास्टिक की दो छड़ों को रेशम के कपड़े से रगडने के बाद एक दूसरे के निकट लाया जाए तो वे एक दूसरे को प्रती कर्शित करती हैं यदि कांज की एक छड तथा प्लास्टिक की एक छड को रेशम के कपड़े से रगणने के बाद एक दूसरे के निकट लाया जाए तो वे एक दूसरे को आकर्शित करती है विद्ध आवेश एक अधिश राशी है आवेश का SI मात्रक कूलॉम होता है प्रतेक उदासीन वस्तु में इलेक्ट्रोनों एवं प्रोट्रोनों की संख्या बराबर होती है जब इलेक्ट्रोनों एवं प्रोट्रोनों की संख्या बराबर नहीं होती तो वस्तु में एक नेट धनावेश या रनावेश होता है चालक तथा विद्धत रोधी समग्रियों को उनके माथ्यम से विद्धत आवेश, प्रवाहित या संचालित होने की शमता के अनुसार वर्गिक कृत किया जाता है चालक ऐसे पदार्थ होते हैं जिनमें होकर विद्धत आवेश आसानी से प्रवाहित होता है धात्वें अच्छी चालक होती हैं जैसे की तांबा, चांदी, अलुमिनियम और स्वर्ण धात्विक चालक में पदार्थ में ऐसे मुक्त इलेक्ट्रोनों की संख्या अधिक होती है जो पदार्थ में विचरण कर सकते हैं प्रतेक पर्माणूं से अलग होने वाले इलेक्ट्रोनों की सही संख्या पदार्थ की प्रकृती पर निर्भर करती है विद्धत रोधी ऐसे पदार्थ होते हैं जिनमें होकर विद्धत आवेश का प्रवाह नहीं होने पाता अच्छे विद्धत रोधीयों के उधारणों में रबर, लकड़ी, काज और अबरक शामिल हैं विद्धत रोधी में मुक्त इलेक्ट्रोन नहीं होते सभी इलेक्ट्रोन अपने मात्र पर्माणूं से बंधे रहते हैं और आवेश का चालन संभव नहीं होता प्रेरण द्वारा आवेशन किसी वस्तू को किसी दूसरी आवेशित वस्तू से इस परशिक कराए बिना एक नेट विद्धत आवेश प्रदान करने की प्रक्रिया प्रेरण द्वारा आवेशन कहलाती है जब किसी चालक को किसी चालत दार द्वारा प्रित्वी से संयोजित किया जाता है तो इसे भू संपर्कित कहा जाता है आईए इस परिघटना को समझनी के लिए एक उधारण देखें एक रिणा वेशित छड को एक वियुक्त अना वेशित गोले के निकट लाएं परिणाम सरूप गोले का वो भाग धनावेशित हो जाता है जो चड के निकट तम होता है तथा वो भाग रनावेशित हो जाता है जो सबसे दूर होता है भू संपर्क करन तार को गोले से संयोजित करें कुछ एलेकटॉन अब गोले से निकल कर भूमी में चले जाएंगे भूमी से संपरक उठा दे चालक गोले में प्रेरित धनावेश का आधिक के रह जाता है रबर की छड़ को हटा दे चालक गोले में अब नेट धनावेश रह जाता है वैदुत आवेश के मूल कुण योचिता, किसी निकाय का कुलावेश, निकाय के विभिन भागों पर वित्रित सभी प्रथक आवेशों का बीजिय योग होता है उधारण के लिए चार आवेशों, दो कुलाव, माइनस पांच कुलाव, माइनस चै कुलाव और चार कुलाव वाले एक निकाय का कुलावेश, माइनस पांच कुलाव होता है आवेश का सनक्छन वियुक्त निकाय का कुलावेश किसी भी प्रक्रिया के दोरान नियतांक रहता है। आवेश को एक से अन्य निकाय में इस्थानांत रित किया जा सकता है। लेकिने से स्रिजत या नश्ट नहीं किया जा सकता। उधारन के लिए आवेश का भू संपरकर्ण, क्वान्टमी कर्ण, किसी आवेशित वस्तु का कुलावेश, आवेश की निश्चित सबसे छोटी राशी E का पूरां की गुणज होता है। मुक्त आवेश की सबसे छोटी राशी E, जिसे खोजा गया एक एलेक्टॉन या प्रोटॉन पर आवेश है, जिसका परिमान एक तशम्राव 6.09 गुणे 10 की घात माइनस 19 कूलॉम होता है। किसी वस्तु पर कोई आवेश Q, सदेव Q बराबर N A के रूप में व्यक्त किया जाता है, जहां N एक पूरांख है। कूलॉम का नियम एक बिंदू आवेश द्वारा अन्य बिंदू आवेश पर लगाये जाने वाले विद्धत बल का परिमान, आवेशों के परिमानों के गुणन फल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत क्रमानुपाती होता है। यह बल दोनों आवेशों को बिलाने वाली रेखा के अनुदिश निर्देशित होता है। SI प्रणाली में कूलों का नियम नियुन प्रकार का होता है। F पराबर एक बटे चार पाई, एपसिलोन नौट गुडे, मोड क्यू एक गुडे, मोड क्यू दो बटे आरवर्ग। बहुल आवेशों के बीच बल के लिए Q1, Q2, Q3 और इसी प्रकार QN तक आवेश Q1 पर कुलबल F अन्य सभी आवेशों Q2, Q3, Q4 तथा इसी प्रकार QN तक होता है। F1 पराबर F12 प्लस F13 प्लस F14 तथा इसी प्रकार F1N तक इस समय करण को निम्र रूप में लिखा जा सकता है। F1 बराबर I बराबर 2 से I बराबर N तक का योग बराबर 1 बटे 4 पाई, एपसिलोन नौट गुणे Q1, Q3 बटे R1I गुणे R1I कैप उधारण आईए कुलोम के नियम का एक उधारण देखें। दिये गए चित्र में केंद्री आवेश पर बल ग्याद करें। आईए इसका हल देखें। माना F1 बल का परिमाण है, जिससे आवेश Q2, Q1 की ओर आकरशित है। एफ पराबर 1 बटे 4 बाई, एपसिलोन, नौट कुणे Q1, Q2 बटे R पर्ग। इस समीकरण में मान रखने पर हम बाते हैं कि एफ एक पराबर 45 कुणे 10 की खाथ माइनस 3 न्यूटन जो 0.45 न्यूटन है। एफ दो बल का परिमाण है, जिससे Q2, Q3 की ओर आकरशित है। उप्रोक्त समीकरण में मानों को रखने पर हम पाते हैं कि एफ दो बटाबर 16.875 गुणे 10 की खाथ माइनस 3 न्यूटन जो 0.169 न्यूटन है। Q2 द्वारा अनुभाव किया जाने वाला नेटपल F Q1 की ओर निर्देशित है। तथा निम्न रूप में व्यक्त है। एफ पराबर F1 माइनस F2 बराबर 0.045 माइनस 0.0169 न्यूटन जो 0.081 न्यूटन के पराबर है। विद्ध क्षेत्र आवेश या आवेशों के निकाई के परिताह एक दिक स्थान होता है। जिसमें अन्य आवेशित कन स्थिर वैद्ध बलों का अनुभाव करते हैं। ये क्षेत्र विद्ध क्षेत्र कहलाता है। एक बिंदु पर विद्ध क्षेत्र E को उस बिंदु पर इस्थेत एक छोटे धनात्मक परिक्षण आवेश Q0 त्वारा अनुभव किये जाने वाले विद्ध बल F के रूप में परिभाशित किया जाता है, जो आवेश से विभाशित होता है. E बराबर F बटे Q0. विद्ध क्षेत्र E एक सतिश है, जिसके दिशा धनात्मक परिक्षण आवेश पर बल F के समान होती है. विद्ध क्षेत्र का SI मातरक न्यूटन प्रति कूलाउम होता है. एक बिंदु पर विद्ध क्षेत्र निम्ननुसार व्यक्त है. E बराबर एक बटे चार पाई एपसिलोन नौट गुणे क्यू बटे आर वर्ग गुणे आर कैप. बिंदु आवेशों के समों के कारण विद्ध क्षेत्र की गणना करने पर अध्यारोपन सिध्धान्त प्रयुक्त होता है. E बराबर E1 प्लस E2 प्लस E3 और इसी प्रकार E N तक इस समीकरण को निम्ननुसार लिखा जा सकता है. E बराबर योग आई बराबर एक से एक का एन बटे चार पाई एपसिलोन नौट गुणे क्यू आई बटे आर पी आई वर्ग गुणे आर पी आई कैप. विद्धिक्षेत्र रेखाएं विद्धिक्षेत्र रेखाएं एक प्रकार का मान्चित्र होती हैं, जो दिशा प्रदान करता है, तथा विविद इस्थानों पर विद्धिक्षेत्र की प्रबलता को इंगित करता है. चेतर रेखाएं सदेव धनावेश पर आरंब होती हैं, तथा रिणावेश पर या एकल आवेश की इस्तिती में अनंत पर समाप्त होती हैं। विविद स्थानों में विद्ध क्षेतर की आपेक्षिक प्रबलता को इंगित करती हैं। विद्ध क्षेतर रेखाओं की संख्या की माप है। एक समान विद्ध क्षेतर E में टुबोई गए S क्षेतर भलवाले समतल प्रिष्ट के लिए विद्ध फ्लक्स निम्नवत परिभाशित है। फाई E पराबर E S क्रॉस थीटा जहां E प्रिष्ट के अभिलंबवत है। थीटा पराबर 0 टिकरी तथा फाई E पराबर E S एक अधिकतमान है। इस स्थिती में प्रिष्ट से कुजरने वाली क्षेतर रेखाओं की अधिकतम संक्या होगी। जहां E प्रिष्ट के समान्तर है थीटा पराबर 90 टिकरी और फाई E पराबर 0 है। ऐसी स्थिती में प्रिष्ट से कोई क्षेतर रेखा नहीं कुजरेगी। सामान्ने विद्ध क्षित्र में निमंगन यात्रिचिक बंद प्रिष्ठ के लिए वैद्ध फ्लक्स E cos theta के प्रिष्ठ पर पूर्ण सांखिक के रूप में परिभाशित किया जाता है वैद्ध फ्लक्स का SI मात्रक Newton meter वर्ग प्रतिकूलॉम होता है वैद्ध दूइधरुव दुईद्रुव अखूर्ण P आवेश माइनस Q से आवेश प्लस Q के ओर इंगित सदिश होता है, जिसका परिमान आवेश Q तथा आवेशों के बीच की दूरी दो एक एक गुणन फल के बराबर होता है, P बराबर दो कैप P कैप. एक समान वाहिक्षेत्र में दुईद्रुव एक समान विद्धित्र कशेत्र E में रखे एक दुईद्रुव पर विचार करें, जिसका दुईद्रुव आघून P, E के साथ एक कौंड थीटा बनाता है, इसलिए प्लस Q पर बल QE है, तथा आवेश माइनस Q पर माइनस Q पर द QE है, चूंकि बल समान तथा प्रती समानतर हैं, इसलिए दुईद्रुव पर नेट बल शुन है, हालाकि दोनों बल QE और माइनस QE एक युक्म बनाते हैं, बलागून का परिमान बराबर प्रतीक बल का परिमान गुणे युक्म की भुजा, इस समीकरण को निम्नवत QE का तिरियक गुणन फल संतत आवेश वितरन आवेश वितरन के कारण बिंदु आवेश QE पर विद्धपल आवेश वितरन को संतत मानते हुए, सुविधा पूर्वक परिकलित किया जा सकता है परिकलन प्रक्रिया आवेश वितरन को सोक्ष्म अव्यवों में विभाजित करें ऐसे एक अवियव DQ के कारण आवेश QE पर बल ग्यात करें इसे बिंदु आवेश मानते हुए आवेश QE पर परिडामी बल आवेश वितरन के समस्त अन्य आवेश वियवों के क्षेत्रिय योगदानों के एकिक करण द्वारा प्राप्त किया जाता है रेकिक आवेश खनत्व लेम्टा इस पत का उपियोग तब किया जाता है जब संतत आवेश वितरन एक रेखा के अनुदिश होता है और रेखा की प्रतिकाई लंबाई कुल आवेश के रूप में परिभाशित की जाती है इसका SI मात्रक कुलॉम प्रतिमीटर होता है प्रिष्टिय आवेश खनत्व यानि सिग्मा इस पत का उपियोग तब किया जाता है जब संतत आवेश वितरन एक प्रिष्ट पर होता है और प्रिष्ट के प्रतिकाई चेद्रफल के रूप में परिभाशित किया जाता है इसका SI मात्रक कुलॉम प्रतिमीटर वर्ग होता है आईतनी आवेश खनत्व रो इस पत का उपियोग तब किया जाता है जब संतत आवेश वितरन एक त्रीविमिय प्रदेश में होता है और प्रदेश के प्रति एकाई आईतन कुलावेश के रूप में परिभाशित किया जाता है इसका SI मात्रक कुलॉम प्रति घन मीटर होता है गाउस का नियम गाउस का प्रमय एक गाउसियन प्रिश्ट से वेदितफ्लक्ष फाई ए एपसिलोन नॉट ड़ारा विभाजित प्रिश्ट मुक्त दिक स्थान की असंवा हक्ता द्वारा परिबध नेट आवेश क्यू के बराबर होता है गाउस कप्र में एक बंद प्रिष्ट के अंदर आवेश की गणना करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है यदि प्रिष्ट पर समस्त बिंदूं के लिए एक याथ हो गाउस के नियम के अनुप्रयोग अनन्ति लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के कारण विद्धित क्षेत्र गाउसियन प्रिष्ट के रूप में हम आर त्रिज्या और एल लंबाई का एक बिलनाकार प्रिष्ट चुनते हैं जिसके अक्षतार के अनुदिश है यदि तार का रहकिक आवेश घनत्व लेम्डा है तो गाउसियन प्रिष्ट में आवेश एल लेम्डा होगा हम जानते हैं कि फाई ए बराबर ए डॉट डिएस के बंद प्रिष्ट पर समाकलन जो ए तथा दो पाई आर एल के गुणन फल के बराबर है यहाँ दो पाई आर एल बेलन के वक्र प्रिष्ट का क्षेत्र फल है गाउस के प्रमय के अनुसार हम पाते हैं कि तार से अरिये दूरी आर पर किसी बिंदू पर विद्धिक्षेत्र लेम्डा बटे दो पाई आर एपसिलोन नौट के बराबर होता है एक समान आवेशित अनन्त समतल चादर के कारण विद्धिक्षेत्र गाउसियन प्रिष्ट के रूप में हम अनुप्रस्तिक्षेत्र ए और चादर के अभी लंबवत अक्ष के साथ उचाई दो आर वाले एक वृत्तिय बेलन पर विचार करते हैं यदि सिग्मा चादर का प्रिष्टिय आवेश घनत्व है तो गाउसियन प्रिष्ट द्वारा परिबध आवेश L सिग्मा होगा हम जानते हैं कि फाई E बराबर E.ds के बंद प्रिष्ट पर समाकलन जो दो A और E के गुडन फल के बराबर है गाउस का प्रमे के अनुसार हम पाते हैं कि तार से अरिये दूरी आर पर किसी बिंदु पर विद्ध क्षेत्र सिग्मा बटे दो Epsilon नौट के पराबर होता है एक समान आवेशित पतले गोलिये खोल के कारण विद्ध क्षेत्र आर त्रिज्या वाले गोले के के गिंद से आर दूरी परिस्थित बिंदु पर विद्ध क्षेत्र ग्यात करने के लिए हम आर त्रिज्या वाला एक गोलिये काउसियन प्रिष्ट चुनते हैं जो आवेश निम्ननुसार होगा Q बराबर 4 बटे 3 पाई आर घन और रोका कुडन फल स्थिती एक ठोज गोले के बाहर बिंदूं के लिए आर बड़ा है कैपिटल आर से ठोज गोले के केंद्र से आर दूरी पर इस्थित किसी बिंदू पर विद्धत क्षेत्र एक बटे 4 पाई एपसिलोन नौट कुणे Q बटे आर वर्ग के बराबर होता है स्थिती दू ठोज गोले के अंदर बिंदूं के लिए आर छोटा है कैपिटल आर से ठोज गोले के केंद्र से आर दूरी परिस्थित किसी बिंदू पर विद्ध क्षेत्र एक बटे 4 पाई एपसिलोन नौट कुणे आर क्यू बटे आर घन के बराबर होता है क्या आप जानते हैं रगडने पर कम कारे फलन वाले निकाई से इलेक्ट्रोन मुक्त होते हैं और वो धना फेशित हो जाता है उच्चितर कारे फलन वाला निकाई इलेक्ट्रोन प्राप्त करके रणावेशित हो जाता है पॉजिट्रोन एक कण है जिसका द्रवेमान इलेक्ट्रोन के समान होता है पॉजिट्रोन पर इलेक्ट्रोन पर रणावेश के समान परिमान का धनावेश होता है कुछ समय पहले एक बटे तीन ई तथा दो बटे तीन ई आवेश के कड़ों की उपस्थिती अभी ग्रिहित की गई है ये कड़ कौर्क कहलाते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहरा है समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्शित तथा विप्रीत आवेश एक दूसरे को आकर्शित करते हैं किसी वस्तु को किसी दूसरी आवेशित वस्तु से स्पर्शिक कराए बिना एक नेट व्यद्यत आवेश प्रदान करने की प्रक्रिया प्रेरंड द्वारा आवेशन कहलाती है। किसी आवेशित वस्तू का कुलावेश आवेश की निश्चित सबसे छोटी राशी ई का पूनां की गुणच होता है। एक बिंदू आवेश त्वारा अन्य बिंदू आवेश पर लगाये जाने वाले विद्ध बल का परिमाण आवेशों के परिमाणों के गुणन फल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दोरी के वर्ग के विद्ध क्रमानुपाती होता है। ये बल दोनों आवेशों क वो मिलाने वाली रेखा के अनुतिश निर्देशित होता है। वारा लगाय चाने वाले प्रथक कोलाम बलों का सदिश योग होता है। परिकल्पित प्रिष्ट के माध्यम से काटी जाने वाली विद्द क्षित्र रेखाउं की संख्या की माप है। एक गाउसियन प्रिष्ट से वैद्द फ्लक्स मुक्त दिक स्थान की विद्द शीलिता द्वारा विभाजित प्रिष्ट द्वारा परिबध नेट आवेश के बराबर होता है। झाल